Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके साथ एक अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करने जा रहा हूँ। ये जो एक्सपीरियंस है ये हीरो की वेबसाइट के बारे में है। फ्रेंड्स देखिए, पहले जैसे कि आप जानते थे कि शुरू शुरू में हीरो की वेबसाइट काफ़ी अच्छी चलती थी, पर अब इन्होंने इनका बहुत बुरा हाल हो चुका है। अब ये कोई एक सिंगल पार्ट भी होता है उसको भी ये मान लीजिए आपने दस एक पार्ट ऑर्डर किए, छः पार्ट ऑर्डर किए, चार पार्ट ऑर्डर किए, तो उसमें से एक भी अगर पार्ट नहीं मिलेगा तो उसको पूरा का पूरा ऑर्डर ही ये कैंसिल कर देते हैं। तो जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, शुरू शुरू में इन्होंने जो है 2018 में 24 तारीख को, 24 अक्टूबर को मैंने पार्ट ऑर्डर किया। इसमें दो पार्ट थे, बेयरिंग और डैम्पर, पिछला जो शोकर होता है वो। तो जो पिछला शोकर जो है इनके पास नहीं था तो इन्होंने मेरा ऑर्डर कैंसिल कर दिया। फिर मैंने दोबारा जो है 25 तारीख को मैंने ऑर्डर किया, उसमें सिर्फ बेयरिंग बेयरिंग जो था वो मैंने ऑर्डर किया तो वो मेरा डिलीवर हो गया। इन्होंने ये भी नहीं बताया कि डैम्पर जो है वो अवेलेबल नहीं है। तो उसके बाद मैंने 19 तारीख को फिर दोबारा से डैम्पर का जो ऑर्डर किया, इसके साथ मैंने एक जो आपकी टाइमिंग चेन का टेंशनर होता है उसकी रबर को मैंने जो है ऑर्डर किया, तो फिर डैम्पर जो है इन्होंने कैंसिल कर दिया। तो अभी लास्ट वाले जो ऑर्डर है उसमें भी इन्होंने मेरे को बड़ा परेशान कर रखा है। ये चार सौ दस रुपये का ऑर्डर था, इसमें मैंने स्पीडोमीटर की केबल जो है ऑर्डर की थी, ब्रेक शू ऑर्डर किया था। हालांकि बहुत छोटी चीज़ है, बहुत ही आ, ऐसा कोई बड़ा आइटम नहीं है जो जल्दी से ना मिले, पर फिर भी इन्होंने जो है ऑर्डर मेरा सिर्फ ये स्पीडोमीटर केबल की वजह से शायद कैंसिल कर दिया है। अभी सात तारीख का किया हुआ ऑर्डर है, सात अक्टूबर का ऑर्डर जो है मैंने किया हुआ है और आज तीन नवंबर हो चुकी है जो है, अभी तक इन्होंने ना तो मेरा ऑर्डर का जो है सीधा कैंसिल कर दिया और रिफ़ंड भी अभी तक नहीं मुझे मिला है। मैंने बहुत सारी कोशिश की है, मैंने बहुत सारे इनको जो है एप्लीकेशन वगैरह लिखी है, लेटर लिखे हैं, मेल किया है इनको, तो इन्होंने उसका कोई जवाब नहीं दिया। अब इनका जो मैंने ईमेल पे कस्टमर केयर से बात करने की कोशिश करी तो सबसे पहली प्रॉब्लम ये फेस करनी पड़ती है कि जो इनका कस्टमर केयर नंबर है वो मिल जाता है, उसके बाद आईवीआर जो है वो चलता है, उसके बाद जैसे ही वो कहती है कि आपकी कॉल कनेक्ट होने वाली है तभी कॉल डिस्कनेक्ट हो जाती है अपने आप ही। मैंने हज़ारों कॉल मिलाई, वो कनेक्ट नहीं हो पाई। तो उसके बाद फिर मैंने इनके जो जो इनका वेबसाइट है, इनकी वेबसाइट है, उस पर मैंने मेल किया, वहाँ से रिप्लाई आया कि आपका ये ऑर्डर कैंसिल हो चुका है और कंसर्न डिपार्टमेंट को फॉरवर्ड कर दिया है। उसके बाद फिर मेरे को कोई रिप्लाई नहीं आया, कोई मेरे को रिस्पॉन्स नहीं आया, ना मेरा रिफ़ंड आया। तो मैंने फिर इनके ग्रीवियंस सेल पे मैंने जो है आ, मेल किया और ग्रीवेंस वालों ने भी कोई मुझे सही रिप्लाई नहीं दिया है अभी तक।
मैंने इनकी जो ESHOP जो है उसके सपोर्ट के यानी कस्टमर केयर पे मेल किया कि मैंने ऑर्डर किया है पर मुझे रिफ़ंड नहीं मिला है, तो उसका कोई रिप्लाई नहीं आया। उसके बाद जो है इनका मैंने ग्रीवेंस ऑफिसर को, मैंने ESHOP वाले ग्रीवेंस ऑफिसर को मैंने मेल किया, तो उसका भी कोई उन्होंने ये रिप्लाई दिया, dear sir ma'am thanks for writing us, we are in process of your email, our team will connect you shortly after for early resolution, regards grievance officer. तो उसके बाद फिर मुझे कोई रिप्लाई नहीं आया, इन्होंने ना मुझे रिफ़ंड दिया ना उसका कोई रिप्लाई आया है अभी तक। कंज्यूमर फोरम है जो गवर्नमेंट की, उस पर मैंने जो मेल किया, उसके कंप्लेंट जनरेट की, तो उसमें भी अभी प्रॉब्लम ये शो कर ये शो हो रही है कि उन्होंने देखिए सत्ताईस तारीख को इन्होंने जो है सेम उसी ग्रीवेंस जो ऑफिसर होगा हीरो का, उसको मेल कर दिया है। The grievance has been email to the company. सत्ताईस तारीख को जाके ये जो है ग्रीवेंस जो है गया है और आज तीन तारीख तक भी कोई रिफ़ंड नहीं, कोई जो है कोई इसका रिजोल्यूशन नहीं दिया है, ना ही कंज्यूमर फोरम वालों ने दिया है, ना ही HERO HONDA वालों ने, HERO MOTOCORP वालों ने दिया है। तो यानी कहने का मतलब ये है कि अभी ये इन प्रोसेस में ही शो करता रहता है। तो कहने का मतलब है कि आप कभी भी हीरो की वेबसाइट से स्पेयर पार्ट ऑर्डर ना करें। सबसे पहला स्टेप आपका यही रहेगा कि आप लोकल जो सर्विस सेंटर है वहाँ पता करें, अगर आपको जेन्युइन पार्ट चाहिए तो। नहीं तो आप सबसे पहले तो अपने लोकल एरिया में जो है जेन्युइन पार्ट के लिए ट्राई करें। क्योंकि देखिए, एक तो ये जो स्पेयर पार्ट जो सेंड करते हैं, पहली बात तो कैंसिल करेंगे तो आपको बताएंगे नहीं कुछ भी, आप बैठे रहोगे स्पेयर पार्ट की वेट करते रहोगे, पर आपको बाद में जब आप अपनी वेबसाइट में जाके देखोगे, लॉगिन करोगे, तो आपको ये पता चलेगा कि आपका स्पेयर पार्ट ही कैंसिल कर दिया गया है। तो एक तो टाइम ख़राब होता है, ऊपर से आपका देखिए कोई रिस्पॉन्स नहीं है किसी भी किसी किसी भी ऑफिसर का, किसी भी इनके एम्प्लॉय का, हीरो का कोई रिस्पॉन्स नहीं है। तो मैं सजेस्ट यही करूँगा कि आप यहाँ से इस इनकी वेबसाइट से कभी स्पेयर पार्ट ऑर्डर ना करें, नहीं तो आप भी मेरी तरफ फंस सकते हैं और कोई फ़ायदा होने वाला है नहीं। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि हीरो की वेबसाइट से कभी स्पेयर पार्ट ऑर्डर नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।